Hello student, welcome to SHREE ACADEMY. Hello guys, कैसे हो आप सभी? Good evening Sarita, very good evening. चलो जी फटाफट से आ जाइए। तो जो आपने कहा था मैंने वही राइटर ले लिए हैं आज। Good evening Vijeta, hello Sarita. चलो जी, तो जैसा आप लोगों ने कहा था कि MICHAEL CHRISTOFER के और जो है MARK TWAIN के क्वेश्चन ले लेना आज, तो मैंने वही ले लिए हैं। चलिए शुरू कर देते हैं अपनी क्लास को अब। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, आपने इसको तैयार भी कर लिया होगा। In which year MICHAEL CHRISTOFER, CHRISTOFER born? तो किस जो है ईयर में MICHAEL CHRISTOFER का जन्म हुआ था? तो बताना है आपको 1959 में, 1964 में, 1945 में, 1958 में। तो क्रिस्टोफर का जो है जन्म किस ईयर में हुआ था, MICHAEL CHRISTOFER का? तो इनका जन्म जो है गाइस 1945 के अंदर हुआ है। 1945 में जो है इनका जन्म हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। What Pulitzer Prize winning play did MICHAEL CHRISTOFER write? कौन सा जो है ऐसा वर्क है जिनके ऊपर जो है इनको पुलित्जर प्राइज मिला है, यानी एक ही वर्क पे इनको दो मिले हैं, एक ही वर्क पे इनको जो है दो मिले हुए हैं। तो वो बताना है आपको जो पुलित्जर प्राइज जो है विनिंग प्ले कौन सा है MICHAEL CHRISTOFER का। तो एक ही वर्क पे दो प्राइज मिले हुए हैं, तो आगे वो क्वेश्चन भी बन जाएगा। तो सेकंड का बताना है, शैडो बॉक्स है, the boys in the band है, द ग्रेट वाइट होप और द शैडो ऑफ गनमैन। ये जो है MICHAEL CHRISTOFER की अगर हम बात करें गाइस, तो ये अभी भी हैं, यानी ये अभी जिंदा हैं, ऐसा नहीं है कि इनकी डेथ हो चुकी है। डेथ हो चुकी है क्या? नहीं, अभी तो जो है फिर अगर इन ये जो है एक बहुत बड़े फिल्म राइटर हैं, डायरेक्टर हैं, एक्टर हैं और प्ले राइट भी हैं, तो इनके जो है बहुत ज़्यादा फेमस हैं ये। Good evening Vansh, good evening Sonia. तो अगर हम यहाँ पे बात करें कि पुलित्जर प्राइज विनिंग प्ले जो है कौन सा है MICHAEL CHRISTOFER का, तो वो जो है, है आपका शैडो बॉक्स है। इनके ऊपर इन्होंने इनके बहुत सारे ऐसे वर्क हैं जिनके ऊपर इन्होंने मूवी भी बना रखी है, तो इसके ऊपर भी जो है मूवी भी बनी हुई है शैडो बॉक्स के ऊपर, और इनका जो है इस पे दो प्राइज मिले हुए हैं। आगे क्वेश्चन बन जाएगा इनसे related. In addition to being a playwright, Michael Cristofer is also known for his work in which artistic field? तो वही ये कह रहा है कि प्ले राइट के अलावा, यानी MICHAEL CHRISTOFER जो है प्ले राइट के अलावा और कौन सा जो वर्क है जिसके लिए जो और कौन सा आर्टिस्टिक फील्ड है जिसके लिए इनको जाना जाता है। तो फिल्म है, म्यूजिक है, पेंटिंग है, स्कल्पचर है। तो बताइए आप जो है कौन सा इनका जो वर्क है जिसको आप कह सकते हो कि प्ले राइट के अलावा ये कौन से फील्ड में जो है और जाने जाते हैं, किस फील्ड के लिए इनको जाना जाता है। तो फिल्म, म्यूजिक, पेंटिंग, स्कल्पचर, तो कौन से जो है फील्ड के लिए इनको जाना जाता है। तो जो है जैसे मैंने कहा ना, इनको जो है पेंटिंग के लिए नहीं जाना जाता, इनको जो जाना जाता है इनकी फिल्म के लिए जाना जाता है। तो मैंने अभी बताया ये फिल्म डायरेक्टर भी हैं, इनको फिल्म में भी बहुत सारे अवार्ड मिले हैं, ये एक्टर भी हैं, टीवी सीरियल वगैरह में भी इन्होंने काम किया है, अमेरिका के जो टीवी सीरियल वगैरह है उनमें भी काम किया है, फिल्में भी बनी हुई है। इनकी एक फिल्म है, अच्छा तैयार नहीं किया, तो एक इनका जो है वर्क है falling in love, falling in love इनका जो है एक प्ले है, लगा लीजिए नॉवल है, प्ले राइट है तो प्ले है इनका फॉलिंग इन लव। इसके ऊपर हमारे इंडिया में भी फिल्म बनी हुई है, इन्होंने खुद भी फिल्म बनाई हुई है इस प्ले के ऊपर, और इनकी फिल्म को देख के ही हमारे यहाँ पे भी फिल्म बनी हुई है जिसका नाम है आ, कभी अलविदा ना कहना। तो सेम जो स्टोरी इस प्ले की भी है, सेम इनकी फिल्म की भी है जो अमेरिका में बनी हुई है, और इसी के ऊपर हमारे यहाँ पे भी फिल्म बनी हुई है जिसका नाम है कभी अलविदा ना कहना। हमारे यहाँ तो वो खासी नहीं चली कोई। तो ये जो है, good evening Lalit, good evening Ashwini, very good evening. तो चलिए बताइए, तो फिल्म जो है इसका आंसर रहेगा थर्ड क्वेश्चन का, यानी इनका जो आर्टिस्टिक फील्ड है वो थर्ड यानी फिल्म है प्ले राइट के अलावा। Which of Michael Cristofer plays explore the theme of terminal illness and its impact on individual and their families? तो आपको ये बताना है इसमें ऐसा कौन सा वर्क है जिसके अंदर जो थीम दिया गया है वो टर्मिनल इलनेस का दिया गया है और उसका इंडिविजुअल पे क्या इफेक्ट पड़ता है, उसकी फैमिली पे क्या इफेक्ट पड़ता है, इस थीम के साथ लिखा गया है MICHAEL CHRISTOFER ने। तो वो जो है कौन सा प्ले है यहाँ पे ये बताना है। ब्रेकिंग अप है, the lady and the clarinet है, अमेजिंग ग्रेस है, शेडो बॉक्स है। तो आपको बताना है इसमें कौन सा वर्क है जिसके अंदर जो है चलिए आपने नहीं पढ़ा तो मैं कर देती हूँ इसको, चलिए कोई बात नहीं। अब जो है इसका जो है जिसके अंदर ऐसा थीम लिया गया है, थीम ऑफ टर्मिनल इलनेस, जिसके अंदर मैंने तो ये सोचा कि आप लोगों ने दोपहर में मुझसे पूछा था, दोपहर क्या सुबह थी तब सुबह पूछा था कि ये दो राइटर करवा दो, तो मैं, मुझे ये लगा कि भाई आप तैयार कर लोगे इसलिए मुझसे पूछ रहे हो। चलिए जो भी है, तो टर्मिनल इलनेस जिसमें जो है बीमार है और उनका जो है इफेक्ट क्या पड़ता है, आ, मतलब इंडिविजुअल पे क्या पड़ता है, यानी पेशेंट पे क्या पड़ता है, उसकी फैमिली पे क्या इफेक्ट पड़ता है, तो वो क-, कौन सा है, तो वो शैडो बॉक्स ही है। इसके अंदर तीन पेशेंट होते हैं और जो है उनकी फैमिली आई हुई होती है, उनकी इम्पेंडिंग डेथ है। Impending death in the sense कि भाई उनकी जो है मौत नज़दीक है, वो हॉस्पिटल में है और उनकी फैमिली वहाँ पे आई हुई है। क्रिस्टोफर मार्लो एक अलग चीज़ है और MICHAEL CHRISTOFER एक अलग चीज़ है। तो ये जो है आपका शैडो बॉक्स जो है, ये इसके अंदर तीन पेशेंट हैं और तीनों पेशेंट की फैमिली आई हुई है। एक पेशेंट है जिसका जो है बेटा और उसकी वाइफ आई हुई है, एक पेशेंट है जिसकी एक्स वाइफ है वो, और एक जो है लेडी है इसके अंदर फिलिसिटी के नाम से, वो लेडी जो है वो अपनी उस बेटी के गम में ज़्यादा रहती है जिसकी डेथ हो चुकी है, और एक बेटी उसके सामने है। तो वो जो इलनेस है, और इसमें एक इंटरव्यूअर होता है जिसकी सिर्फ आवाज़ सुनाई देती है प्ले में, उसका जो है उसकी पिक्चर दिखाई नहीं देती है। तो इस चीज़ के ऊपर है ये। तो ये जो है इसके अंदर बीमारी से रिलेटेड है कि उसका जो है इम्पैक्ट इंडिविजुअल पे क्या पड़-, पड़ता है और जो है पूरी फैमिली पे क्या पड़ता है। चलो जी नेक्स्ट पे आ जाते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पे। What is the title of Michael Christopher's play that revolves around the life of female jazz musician? इसमें जो है वो कौन सा MICHAEL CHRISTOFER का प्ले है जिसके अंदर जो है ऐसी लाइफ दिखाई गई है फीमेल जैज म्यूजिशियन से रिलेटेड है, जिसमें एक फीमेल की कहानी है और एक म्यूजिशियन की कहानी है। तो वो कौन सा है? शैडो बॉक्स है, लेडी एंड the clarinet है, आइस है, ब्रेकिंग अप है। तो भाई इसके अंदर जो है कौन सा जो है वो प्ले है जिसके अंदर इस तरह की कहानी है। तो क्लेरेंट का अगर जिसको मीनिंग है तो वैसे ही क्लियर, क्लियर हो जाएगा। क्लियरेंट एक टाइप का म्यूजिकल जो है इंस्ट्रूमेंट होता है, तो इसका जो आंसर है वो जो है बी है। इसके अंदर एक जो है लेडी है वो बड़ी सक्सेसफुल है, लेकिन वो लोनलीनेस है उसके अंदर, और वो जो है यानी स्टार्टिंग में तो लोगों को उसने रिजेक्ट किया, बाद में लोग उसको रिजेक्ट कर रहे हैं। और ये जो है लुइसा नाम की एक लेडी है इसके अंदर, इसकी कहानी है, सक्सेसफुल बिजनेस वुमेन है, और जो है क्लेरेंट जो है वो वाद्य यंत्र बजाने वाला इसमें पाउल नाम से है, तो इनकी कहानी है इसके अंदर। नेक्स्ट है आपका in which year did MICHAEL CHRISTOFER win the Tony award for best play for the shadow box. तो शैडो बॉक्स के ऊपर जो है इनको दो अवार्ड मिले हैं, एक पुलिट्जर अवार्ड मिला है, एक जो है टोनी अवार्ड मिला है। तो ये दोनों जो है इनको शैडो बॉक्स के लिए मिले हुए हैं। तो कब मिला है? 1976 में, 77 में, 78 में और 80 में। तो आपको बताना है कि जो आपका, अ, the shadow box है इसके लिए जो है कब इनको प्राइज मिला हुआ है, तो बताना है इसका। बताइए सिक्स का जो आंसर है, तो सिक्स का जो है 1977 में इनको मिला हुआ है। चलो जी नेक्स्ट आ जाते हैं।
Which of the following films directed by Michael Cristofer stars Angela Angelina Jolie and won several awards. तो मैंने कहा ना इन्होंने बहुत सारी जो है मूवी बनाई हुई है, बहुत सारे अपने प्ले हैं या दूसरों के प्ले हैं उनके ऊपर भी मूवी बनाई हुई है। तो जो है इसमें बताना है MICHAEL CRISTOFER ने कौन सा जो है एक मूवी बनाई है जिसको डायरेक्ट इन्होंने खुद किया है और एंजेला जोली जो है उसके अंदर हीरोइन ली है। तो जिया है ये, और the witches of east Wick, ये जो है विचेज ऑफ ईस्ट विक जो है ये जॉन उपदिक का जो है प्ले है और इसके ऊपर भी इन्होंने फिल्म बनाई हुई है। The shadow box है, ब्रेकिंग अप है, तो बाकी नहीं के हैं, लेकिन इसके ऊपर जो है यहाँ पे पूछा है कि जिसमें एंजेला जोली जो है वो हीरोइन है वहाँ, तो वो कौन सी है। तो भाई ये फिल्म जो है इनकी ये वाला है, फर्स्ट वाला है इसका आंसर। इसके ऊपर भी इन्होंने मूवी बनाई है। एक्चुअल में इन्होंने लगभग हर प्ले के ऊपर अपनी मूवी बनाई हुई है, इसलिए कहा कि ये प्ले में इनका नाम बहुत अच्छा है। MICHAEL CRISTOFER served as the head writer for a popular television series. What is the name of that series? तो भाई इन्होंने जो है एक इनकी सीरीज आई थी, यानी मैंने कहा ना इनको जो है ऐसा कोई फील्ड नहीं है जिसमें इन्होंने हाथ आजमाया हो और इनको प्राइज ना मिला हो। तो जैसे इन्होंने ये प्ले राइट तो हैं ही अमेरिका के, ऊपर से ये जो है फिर ये डायरेक्शन में भी चले गए, यानी मूवी वगैरह भी बनाई, तो वहाँ पे भी इनको जो है अच्छे प्राइज़ मिले हैं। ये टेलीविज़न के एक्टर भी रहे हैं तो वहाँ पे भी इनको जो है अच्छे प्राइज़ मिले हैं। तो भाई इनको ये बताना है कि वो पॉपुलर जो है टेलीविज़न सीरीज़ कौन सी थी जिसके अंदर जो है इन्होंने काम किया है और जो है हेड रहे हैं। तो, <laughs> तो इसका जो आंसर है वेस्ट विंग्स है। वेस्ट विंग जो है यानी डी जो है इसका आंसर है, the west wing. <laughs> तो तुक्के लगा रहे हो। हम्म? Which university, जब आप लोगों ने मुझे सुबह दिया कि मैडम इसके ऊपर जो है रात को करवाना, तो, तो आप लोगों को तैयार करना चाहिए था। हम्म, चलिए, which university did MICHAEL CRISTOFER attended for his under graduate study? तो इन्होंने अंडर ग्रेजुएट स्टडी के लिए जो है कौन सी यूनिवर्सिटी को अटेंड किया है? तो Harvard university, Yale university, Princeton university और कोलंबिया यूनिवर्सिटी, बताइए। तो जो है <laughs> जब तुमने क्रि-, MICHAEL CRISTOFER की जगह जो है क्रिस्टोफर मार्लो को तैयार कर रखा तो क्या कर ले भाई तुम्हारा। हाँ हाँ बिल्कुल, ये कह रहे हैं कि 10 फरवरी से पहले जो है आपका आ जाएगी, ये भी कह रहे हैं ना टीजीटी की वैकेंसी, इसका रिजल्ट भी दे देंगे। ये भी कह रहे हैं कि 10 फरवरी के आसपास या उससे पहले पहले मिल जाएगी। चलो कोई बात नहीं, आप रिवाइज कर लो, कोई बात नहीं। मैंने तो जस्ट इसलिए पूछा, कहा कि क्योंकि आप लोगों ने मुझे स्पेशल दिया था, तो स्पेशल दिया था, मैंने सोचा तैयारी करेंगे इसलिए मुझे दे रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, जैसे भी आपसे पार्टिसिपेट होता है हो करते रहिए, कोई तुक्का लगेगा कोई कुछ लगेगा, लेकिन मैं आंसर बताती चलूँगी और जो है आपका तैयार हो जाएगा। तो ये कह रहा है कि MICHAEL CHRISTOFER ने जो है यूनिवर्सिटी को अटेंड किया है, कौन सी यूनिवर्सिटी को जिसमें इन्होंने अंडर ग्रेजुएट जो है अपनी स्टडी को पूरा किया, तो येल यूनिवर्सिटी है, येल यूनिवर्सिटी में जो है इन्होंने किया है। न्यू वैकेंसी भी आएंगी और जो पुरानी है उसका रिजल्ट भी देने वाले हैं, उसकी भी न्यूज़ आ चुकी है कि रिजल्ट जो है I think 10 फरवरी तक या 15 फरवरी तक दे देंगे। MICHAEL CHRISTOFER's play Breaking Up explore the complexity of relationship, who directed the film adaptation of this play. तो भाई इनका जो है ब्रेकिंग अप ये है, इसमें इन्होंने जो है फिल्म बनाई हुई है। अच्छा, तो उसकी खुशी में झूम रहे थे आप कि भाई ये दोबारा से वैकेंसी आने वाली है। हाँ, तो खुश हो जाइए। लेकिन एक बात ध्यान रखो आप लोग, सभी के लिए है, मतलब मैं किसी पर्टिकुलर को नहीं कह रही हूँ गाइस, ये मौके जो मिलते हैं ना ये बार-बार नहीं मिलते हैं। तो वो फॉर्म भरते हो तो दिल से उसकी तैयारी करो, अदरवाइज फॉर्म ही ना भरो, फिर अपनी लाइफ को एंजॉय करो। ऐसे मत किया करो कि जो है थोड़ी थोड़ी तैयारी थोड़ी थोड़ी नहीं, ऐसे मत करो। या तो अपने आप को झोंक दो या फिर जो लाइफ है उसका एंजॉय करो। ना तो ऐसे लाइफ का एंजॉय कर पाते होगे ना स्टडी ही कर पाते हो। ठीक है, तो खूब जो है या तो अपने जैसी लाइफ मिल रही है ना, जिस लाइफ में हो प्रेजेंट में, उसका खूब इंजॉय करो, कम से कम उसे तो जियो, या फिर जो है बिल्कुल तैयारी दिल से किया करो, बीच का काम मत छोड़ा करो। उससे क्या है कि जो ना तो आप लाइफ का मजा कर पाओगे ना आप जो है जॉब की प्रिपरेशन कर पाओगे। हम्म, चलो दिल से कर रहे हो तो अच्छी बात है। MICHAEL CHRISTOFER's play Breaking Up, अब इनका जो है ना, ये अगर हम ये कहें ये अमेरिकन राइटर ऐसे हैं जिन्होंने जो, वैसे तो सभी हैं, जॉन उपदिक को ले लो या इनको ले लो, जितने भी राइटर हैं आपके, वो जो है ऐसे खासतौर पर अमेरिकन ने, वो जो अमेरिकन सोसाइटी उस टाइम पे जैसी थी उसके बारे में लिखा हुआ है। तो ये ब्रेकिंग अप के अंदर जो है ना, जो स्टोरी अगर मैं कहूँ ऐसी है कि जो दो लोग होते हैं, यानी जो उस टाइम की प्रेजेंट की जो सोसाइटी थी उस टाइम पे जब ये लिख रहे थे, तो वहाँ जैसी सोसाइटी थी वैसा इन्होंने थीम लिया है। एक और बात मैं बता दूं MICHAEL CHRISTOFER के बारे में, ना तो ये जो है किसी तरह की प्रीचिंग करते हैं अपने नॉवल के एंड में, जैसे कोई होता ना कि जो एंड करता है वो जो है ट्रेजिक एंड कर देता है, कोई हैप्पी एंडिंग करता है, कोई जो है प्रीचिंग दे रहा होता है अपने नॉवल के थ्रू कि भाई ऐसे करना चाहिए ऐसे नहीं करना चाहिए, एडवाइस दे रहा होता है। तो ये अपने प्ले में किसी तरह की ना तो एडवाइस कर रहे होते हैं ना ही कोई प्रीचिंग कर रहे होते, कुछ नहीं कर रहे होते। ये एक्चुअल में जो रियलिज्म है यानी रियलिस्टिक चीज़ें हैं उनको रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, यानी जैसी सोसाइटी थी वैसा ही ये दिखा रहे होते हैं, इसके अलावा इनका कोई पर्पज नहीं होता है। तो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि MICHAEL CHRISTOFER की ये जो ब्रेकिंग अप है, ब्रेकिंग अप इनका पहले तो एक प्ले है, यहाँ पे तो मूवी के बारे में बोला गया है कि वो मूवी जो है किसी ने उसको डायरेक्ट किया है, तो यहाँ अगर हम कहें तो इन्होंने खुद ही किया है, बिल्कुल सही है, इन्होंने जो है खुद ही उसको डायरेक्ट किया है।
लेकिन मैं अगर ब्रेकिंग अप की स्टोरी बताऊं तो इसमें जो लड़का लड़की होते हैं या हीरो हीरोइन होते हैं वो मिलते हैं, फिर ब्रेकअप कर लेते हैं, फिर दोबारा मिलते हैं कुछ दिनों के बाद, फिर ब्रेकअप कर लेते हैं। यानी इनको ये नहीं समझ में आता कि हम एक दूसरे के लिए बने हैं कि नहीं बने हैं, हम एक दूसरे के साथ कंपेटिबल हैं कि नहीं है। कभी जो है जब दूर होते हैं तो इनको लगता है कि पास रहना चाहिए, जब पास आते हैं तो फिर इनको इनके झगड़े शुरू हो जाते हैं, फिर ब्रेकअप कर लेते हैं। तो इनको बहुत बाद में ये पता चलता है कि हम एक दूसरे के लिए नहीं बने हैं। तो ऐसी कुछ थीम लेके चलते हैं ये। तो इसमें जो है इसका आंसर जो है सी ही रहेगा। आगे है what is the central theme of Michael Cristofer's play Black Angel. इसके अंदर जो ब्लैक एंजल है इसके अंदर सेंट्रल थीम क्या है? ब्लैक एंजल जो है, चलिए तो इसके अंदर जो what is the central theme of Michael Cristofer's play Black Angel. Black Angel का जो है थीम बताना आपको, रेसिज्म है, पॉलिटिकल करप्शन है, वॉर है, एनवायरमेंटल इश्यू है। तो इसके अंदर क्या है चलिए बताइए फटाफट से। तो इसका जो है इस इश्यू क्या है, इसके अंदर किस तरह का थीम लिया गया है बताओ। देखो इसके अंदर अगर मैं बात करूं ब्लैक एंजल, ब्लैक एंजल के अंदर जो है एक नाजी नाम से जो है, नाजी जो थे ना, जैसे जिन्होंने ज्यूस को जो है टॉर्चर किया था, तो वो थीम है इसके अंदर। वर्ल्ड वॉर का जो है सीन लिया गया है, यानी इसका आंसर जो बनता है वो सी बनता है, फर्स्ट नहीं बनता। आपने ब्लैक नाम से देख लिया तो लगा कि रेसिज्म होगा, रेसिज्म का थीम नहीं है इसके अंदर। कहीं ना कहीं जो नाजी हैं, जो जर्मन वाले नाजी हैं, उनको जो है थोड़ा सा अच्छा दिखाने की कोशिश की है, उनका पॉइंट दिखाने की कोशिश की है। तो इसमें जो है एक मार्क एंजल नाम से जो है एक ऑफिसर होता है और उसके ऊपर ऐसा चार्ज लगता है कि भाई उसने जो है कहीं ना कहीं क्या किया है, मैस्करे किया है 200 जो है ज्यूज का। तो उससे रिलेटेड ये कहानी है ब्लैक एंजल। तो ये जो है वॉर से रिलेटेड है, तो सी जो है इसका आंसर रहेगा, सी जो है इसका आंसर है। और कहीं ना कहीं थोड़ी सी अच्छी इमेज करने की कोशिश की है। आगे है in which year did Michael Cristofer win the Academy Award for best adaptation screenplay the film the Shadow Box. तो शैडो बॉक्स जो है, मैंने कहा ना इन्होंने लगभग अपने हर प्ले पे मूवी बनाई हुई है। तो आपको जो है शैडो बॉक्स के ऊपर जो इनको अवार्ड मिला हुआ है स्क्रीन प्ले के लिए यानी मूवी के लिए, तो वो कब मिला? 1980 में, 84 में, 88 में, 90 के अंदर। तो 12 का जो है आप लोगों को आंसर देना है। और चलिए मैं बता देती हूँ, तो इसका जो आंसर है गाइस वो जो है 1980 के अंदर जो है इनको शैडो बॉक्स के, यानी शैडो बॉक्स इनका इतना पॉपुलर था, शैडो बॉक्स की वजह से ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुए हैं। और इन्होंने जो है शैडो बॉक्स के, के प्ले पे भी इनको 2 अवार्ड मिले हैं और मूवी पे भी अवार्ड मिले हैं।
चलिए जी नेक्स्ट चलते हैं अब। MICHAEL CHRISTOPHER's play Rosary Rosario and the Gypsies is set in which European country? तो भाई इसके अंदर जो जिप्सीज होते हैं, जिप्सीज क्या होते हैं, जो जो ड्रग्स एडिक्ट होते हैं, जैसे वो राधे, वो क्या बोलते हैं उसको, हरे कृष्णा हरे रामा वाले, तो वो जिप्सीज होते हैं। तो उनको इसमें जो है ये दो कैरेक्टर हैं और रोम का जो है इसके अंदर रोमन इस तरह का सीन दिखाया गया है। तो वो कहाँ पे जो है सेट होते हैं, वो कहाँ पे जो है सेटिंग है इस प्ले की, तो स्पेन के अंदर है। आगे है which of MICHAEL CHRISTOPHER's play is a psychological drama that delves into the nature of identity and self discovery. तो आपको ये बताना है कि भाई वो कौन सा प्ले है MICHAEL CHRISTOFER का जिसके अंदर साइकोलॉजिकल ड्रामा है और उसके अंदर जो है that delves into the nature of identity और सेल्फ डिस्कवरी, यानी जो कैरेक्टर है आपका वो जो है सेल्फ जो है डिस्कवरी में रहता है और आइडेंटिटी के लिए जो स्ट्रगल करता रहता है, तो वो जो है कौन सा है। चलिए तो इसको देख लेते हैं। शैडो बॉक्स है, ब्रेकिंग अप है, the lady and the clarinet है। देखो शैडो बॉक्स की मैंने जो कहानी आपको बता दी है। शैडो बॉक्स में क्या है कि वो पेशेंट वाली कहानी है, जो है उसके इंडिविजुअल के ऊपर जो है इलनेस का क्या इफेक्ट पड़ता है, उसकी फैमिली पे क्या इफेक्ट पड़ता है। ब्रेकिंग अप के में अंदर ऐसी स्टोरी है जैसा नाम है ब्रेकिंग अप, ये जो दो कैरेक्टर हैं वो बार बार अपना ब्रेकअप करते रहते हैं, फिर मिलते हैं, फिर ब्रेकअप करते हैं। जब दूर जाते हैं तो लगता है कि हम एक दूसरे के लिए बने हैं, जब साथ रहते हैं तो लगता है कि कंपेटेबिलिटी नहीं है। तो ऐसा थीम है। Lady and the clarinet, clarinet एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, इसके अंदर जो है होता है जो बजाता है एक तो वो कैंडिडेट है, एक जो है ये लेडी है। वो जो है जब स्टार्टिंग में थी, यानी कि इसमें जो है मोरल, मोरल जो डेट्रोएशन है वो दिखाया गया है कि कैसे लोग जो है मतलब मोरालिटी को, इमोरलिटी को किस तरह से एक जो हथियार के वेपन के रूप में यूज़ करते हैं और सक्सेस होने के लिए तरफ बढ़ रहे हैं। यानी आपने सुना होगा अमेरिकन ड्रीम, तो ये भी अमेरिकन ड्रीम को ही शो करता है कि भाई पैसा होना चाहिए, कोई भी तरीका हो, कैसे भी हो, प्रोस्टिट्यूट करो, ये करो, वो करो, कुछ भी करो। तो इसलिए जो है ये लड़की जब 15-16 साल की होती है तो इसकी लाइफ में कोई अच्छा सा आता है, लेकिन ये उसको उसका खाली यूज़ करके उसको छोड़ देती है। इस तरह कर करके तीन बॉयफ्रेंड इसकी लाइफ में आते हैं। और अब जब ये सफल हो गई, जब ये मिडिल क्लास से थी, लोअर मिडिल क्लास से थी, अब ये जो हाई सोसाइटी में पहुंच गई, यानी एक सफल जो है बिजनेस में वुमेन बन गई है, लेकिन अब इसको कोई मिल नहीं रहा, तो अब ये अकेलापन सता रहा है। तो भाई ये तीन कहानी तो मैंने बताई थी। अब सेल्फ डिस्कवरी वाली, अब इसमें जो है डी जो है इसका आंसर है, तो बिल्कुल सही है इसका आंसर जो है। आइस के अंदर ये है कि जिसमें आइडेंटिटी का और जो है सेल्फ डिस्कवरी का जो है थीम चलता है, साइकोलॉजिकल ड्रामा है ये।
MICHAEL CHRISTOFER received a nomination for a Golden Globe Award for his performance in which film? तो भाई ये कह रहा है कि वो उसके लिए कौन सा नॉमिनेशन मिला, क्योंकि देखो इस, इनके क्वेश्चन है ना फिल्म से रिलेटेड हमेशा रहेंगे, इनके क्वेश्चन हमेशा फिल्म से रिलेटेड रहेंगे, क्योंकि इन्होंने जो ना जितने भी प्ले लिखे हैं उन सबको अपने प्ले को भी इन्होंने फिल्म में कन्वर्ट किया है और ये जो है बराबर वे से एक्टिव रहे हैं फिल्मों के अंदर। तो भाई आप जो है यहाँ पे आप बताना है MICHAEL CHRISTOFER received a nomination for Golden Globe Award for his performance in which film. तो Body Shot, Shadow Box, Breaking Up of Witches of Eastwick. तो इसके लिए जो मिला है बॉडी शॉट के लिए मिला इनको। तो फर्स्ट जो है इन्होंने औरों के प्ले को भी जो है फिल्म में कन्वर्ट किया है, अडेप्टेशन किया है। तो ए जो है इसका आंसर रहेगा। आगे है which of MICHAEL CHRISTOFER's play focuses on the life of family dealing with the aftermath of tragic event exploring theme of guilt and redemption. तो भाई वो कौन सा है जिसके अंदर आपको ऐसी फीलिंग आती है कि life of family dealing with the aftermath of tragic event exploring theme of guilt and redemption. तो 16 क्वेश्चन का आपको आंसर देना है, ये बताना है इसका आंसर जो है क्या रहेगा। तो शैडो बॉक्स है, ब्रेकिंग अप है, ब्लैक एंजल है, अमेजिंग ग्रेस है। तो इसमें जो है theme of guilt and redemption का जो है थीम किसके अंदर है, तो वो जो है ब्रेकिंग अप के अंदर है। ब्लैक, ब्लैक जो जैसे ये है ब्लैक एंजल है, ये तो है नाजी ऑफिसर से रिलेटेड कहानी है, और जो है आपकी ब्रेकिंग अप है इसके अंदर है तो फैमिली के ऊपर भी ट्रेजिक इवेंट के का तो कुछ ना कुछ इफेक्ट पड़ेगा ही। तो इसका जो आंसर है वो जो है बी रहेगा। 16 का जो आंसर है वो बी है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं अब, MICHAEL CHRISTOFER wrote the screenplay for the film The Bonfire of the Vanities, who directed this film adaptation. तो भाई आपको जो है ये बोनाफायर ऑफ द वैनिटीज ये फिल्म है इसकी, तो इसमें जो है इन्होंने क्या जो है किसको लिया है किस्म से सीधा सीधा ये है who directed this film adaptation, तो किसने डायरेक्ट किया है, ये सीधा क्वेश्चन है। मार्टिन सोर्सिस ने, ब्रेन, ब्रेन डी पामा ने, बॉडी एलन ने। तो सीधा सीधा क्वेश्चन का आंसर बता देती हूँ, इसका तो बिल्कुल ही अंदाजा नहीं लगेगा। तो इसका जो आंसर है वो जो है बी है। जैसे मैंने कहा ना इनके प्ले राइट के अलावा जो है, यानी ये प्ले के अलावा इनके फिल्मों पे भी क्वेश्चन उतने ही बनेंगे, क्योंकि बराबर वे से काम किया है इन्होंने, टेलीविजन पे भी काम किया है और वहां पे भी बहुत अवार्ड लिए हैं। आगे है 18 question, in addition to winning the Pulitzer Prize for drama, MICHAEL CHRISTOFER received another prestigious, uh, prestigious award for the Shadow Box. What was it? तो ये कह रहा है शैडो बॉक्स पे इनको जो है पुलिट्जर अवार्ड मिला है, तो पुलिट्जर अवार्ड के अलावा शैडो बॉक्स पे दूसरा अवार्ड कौन सा मिला है? तो अभी बात हुई थी एमी अवार्ड है, टोनी अवार्ड है, एकेडमिक अवार्ड है, ओबे अवार्ड है। तो 18 का जो है आपका बिल्कुल अभी ये बात हुई थी, अभी आ चुका है क्वेश्चन। तो टोनी अवार्ड जो है ये मिला, यानी शैडो बॉक्स पे इनको जो है दो प्राइज मिले हुए हैं और इन ये मूवी बनी है तो मूवी पे भी मिला हुआ है। ठीक है, आगे चलते हैं 19 पे आइए। Which of Michael Cristofer's play explore the complexity of a love affair between a successful lawyer and the struggling artist. तो बताइए यहाँ पे, या ये तो बता देना चाहिए, थोड़ा सा अंदाजा लगाओ, तुक्के लगाने में तो तुम तेज हो तो बताओ। शैडो बॉक्स है, ब्रेकिंग अप है, लेडी एंड the क्लेरेंट है और आइस है। हाँ अभी बताया था और बताइए अभी भी बताना ही है आपको, तो ये 19 क्वेश्चन का आंसर देना है। तो बिल्कुल सही है, ये लेडी एंड क्लेरेंट एक्चुअली में ये क्या है कि एक रेस्टोरेंट में बैठी होती है और जो है इसको जो इसे कोई ऑनलाइन मीटिंग जिसकी हुई है उसको आना है, यानी अपनी डेटिंग की प्रिपरेशन कर रही है ये। तो वहाँ पे वो आता ही नहीं है क्योंकि पहले ये रिजेक्ट कर रही थी, अब इसको रिजेक्ट किया जा रहा है। तो वहाँ पे क्लेरेंट बजाने वाला है क्योंकि इसने तो हायर कर रखा बेचारा, वो तो जा नहीं सकता। फिर इसी के साथ जो है बातें कर रही होती है, इसी के साथ बेचारी टाइम पास कर रही होती है। ये सक्सेसफुल लॉयर है ये लड़की और ये जो है स्ट्रगलिंग आर्टिस्ट है। तो ये कहानी है इसके अंदर। आगे है अब MICHAEL CHRISTOFER is known for his contribution to both theatre and television. Which medical drama series did he contribute to as a writer? तो इन्होंने एक मेडिकल जो है ड्रामा भी सीरीज लिखी है, तो वो जो आपको नाम बताना है इसके अंदर, और उसका नाम है, फर्स्ट ऑप्शन ई आर है, ग्रेस एनाटॉमी हाउस है, शिकागो मेड है। तो गाइस मैं इसका सीधा ही आंसर बता देती हूँ। तो मेडिकल ड्रामा जो लिखा है इन्होंने ई आर नाम से लिखा है। इसका जो आंसर है वो जो है ई आर, यानी कि ट्वेंटी का जो आंसर है वो ए है। चलिए अब आप दे दोगे <laughs> MICHAEL CHRISTOFER के क्वेश्चन तो आपसे चलो जैसे बने हैं वैसे बने हैं, लेकिन आप देखते हैं what is the real name of MARK TWAIN। इसके आंसर देते चलो। अब MARK TWAIN का जो है आपको रियल नेम बताना है, बताइए। सैमुअल क्लेमेंस है, हेनरी जेम्स है, विलियम फॉकनर है, नेथलिन होथ्रोन है। तो भाई आपको जो है MARK TWAIN का जो है असली नाम बताना है, रियल नेम बताना है। तो बिल्कुल सही है, ये 2016 में पीजीटी का पेपर था ना, उसमें भी आया हुआ था। पीजीटी का जो पेपर था 2016 के अंदर, तो उसमें ये क्वेश्चन था। अमेरिकन लिटरेचर के उस टाइम पे पांच क्वेश्चन आए थे, पांचों में, में से एक ये भी था। सैमुअल क्लेमेंस जो है इनका रियल नेम है और MARK TWAIN जो है इनका पेन नेम है। आगे है which famous novel by MARK TWAIN feature the adventure of a young boy named Huck Finn and runaway slave named Jim. तो बताइए, ये भी बड़ा इजी सा क्वेश्चन है कि वो जो है MARK TWAIN का कौन सा जो है नोवेल है जिसमें adventure of young boy named Huck Finn और रनवे स्लेव नेम्ड जिम, इसकी कहानी को दिखाया गया है। Adventure of Tom Sawyer, Prince and the pauper pauper, adventure of Huckleberry Finn, a Connecticut Yankee in King Arthur's court.
हाँ जी बिल्कुल सही है। चलिए यहाँ तो आप सही आंसर दे रहे हो, क्रिस्टोफर में पता नहीं क्या हो गया था, तो जो है सी जो है इसका आंसर है, बिल्कुल ठीक है। हाँ ये तो पढ़ रखा है, ये तो कॉमन हो चुका है। Mark Twain's birth coincident with the appearance of what's celestial event. तो आपको ये बताना है कि भाई जो है MARK TWAIN का जब जन्म हुआ था तो कौन इंसिडेंटली उस टाइम पे जो है कौन सा कोई जो है होली कोई इवेंट थी उस टाइम पे, तो टोटल सोलर एक्लिप्स यानी जो है मतलब कि चाँद सितारों से रिलेटेड या कुछ भी ऐसा, तो वो कोई जो है इवेंट थी जब इनका जन्म हुआ था, तो वहाँ जो है कौन सा आएगा, तो क्या कौन सी इवेंट थी वो, तो जो है टोटल सोलर एक्लिप्स था, हेलेस कोमेट था, सुपर मून और जो है अरोरा बोरियलिस। तो बताना है आपको, बताइए इसका आंसर जो है क्या रहेगा। चलिए आपका आंसर तो आ चुका है। 23 का जो है आपको देना है, तो 23 का जो है बिल्कुल इसका जो है हेलेस कोमेट, ये जो है इसका आंसर है। जब इनका जन्म हुआ था 1853 के अंदर, तो उस टाइम पे ये इवेंट साथ में हो रही थी उस दिन। चलिए जी नेक्स्ट पे आ जाते हैं। In which state was Mark Twain born? तो कौन से जो है स्टेट में इनका जन्म हुआ था? मिसूरी में हुआ था, मिसिसिपी में हुआ था, कैलिफोर्निया में हुआ था, इलिनॉयस में हुआ था। तो बताइए आपको 24 का जो आंसर देना है कि इनका जो है जन्म कौन से स्टेट में हुआ था। क्वेश्चन नंबर डाल दिया करो, थोड़ी आसानी रहेगी, पता चल जाएगा कि किसकी बात कर रहे हो। चलिए जी तो बिल्कुल ठीक है, ये जन्म इनका इस जगह पे हुआ था। बाद में इन्होंने जो है जब ये 3 से 4 साल के थे तो ये जो अपनी जगह को छोड़ के आ गए थे, किसी दूसरी जगह पे शिफ्ट हो गए थे, और वो उसका भी क्वेश्चन बनेगा, तो इसलिए मैं उस जगह का नाम नहीं बोल रही हूँ। तो बिल्कुल सही है आपका answer. What river served as a prominent setting in many of Mark Twain's works, including The Adventure of Tom Sawyer and The Adventure of Huckleberry Finn? तो उस रिवर का नाम बताना है। नॉर्मली जो है वो रिवर इनकी सेटिंग में रहती है, तो वो कौन सी जो है रिवर है? मिसिसिपी रिवर है, मिसोर रिवर है, ओहियो रिवर है, हडसन जो है रिवर है, तो कौन सी जो है रिवर है? Good evening Kritika, very good evening.
हाँ जी, तो ये जो है मिसिसिपी रिवर है, बिल्कुल मिसिसिपी रिवर में इन्होंने जो है बोट पायलट के रूप में काम किया है। तो अपने इनके बहुत सारे वर्क में इनको आपको जो है इस रिवर का आपको रेफरेंस मिलेगा। लाइफ ऑफ मिसिसिपी के नाम से भी इनका वर्क है, जिसमें ये अपने जो है टीनेजर की चाइल्डहुड की जो है कहानियों बताते हैं उसके अंदर। आगे है which of Mark Twain's novel satirizes the society of the antebellum South and the institution of slavery. तो भाई वो कौन सा वर्क है जिसके अंदर जो है इस तरह का थीम लिया गया है MARK TWAIN ने, वो स्टायराइज करते हैं। तो वो जो एडवेंचर ऑफ टॉम सॉयर है, Pudd'nhead Pudd'nhead Wilson, the Innocent Abroad, the Connecticut Yankee in King's Arthur Court. तो आपको जो है 26 का आंसर देना है, बताइए इसका आंसर क्या रहेगा। तो बिल्कुल सही है आपका आंसर। ये जो है पुडन हेड विल्सन है, इसमें जो है दो एक जैसे एक गरीब के घर में बच्चा पैदा होता है, एक अमीर में होता है। तो इसको लगता है कि भाई अगर वो वैसे दोनों ही सफ़ेद कलर के हैं, यानी उनकी स्किन जो है वाइट है, तो वो मदर जो है क्या करती है, उन बच्चों को बदल देती है। यानी जो गरीब मदर है वो उसको लगता है कि मेरा बच्चा स्लेवरी में जाएगा, इससे अच्छा कि मैं इसको बदल दूँ। तो वो जो है बदलने के बाद भी उनकी किस्मत नहीं बदलती, वो वहाँ पे जो है लग्जरी में रह के भी वो जो है बिगड़ेल सा बन जाता है, ये बिल्कुल है ना इसके अंदर। और उधर जो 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 है अमीरी से जो गरीबी में जाता है उसको एजुकेशन नहीं मिलती, तो वैसे उसकी लाइफ ख़राब हो जाती है। तो ये जो है बी इसका आंसर है। आप लोगों ने क्या दिया है? अच्छा सी दिया है। तो इसके अंदर स्लेवरी वाला जो है पॉइंट दिया गया है इसके अंदर पुडन हेड विल्सन के अंदर। इसमें जो है ना वो दोनों बदल देते हैं आपस में, उसमें जो है बच्चों को बदल दिया जाता है, दोनों जो है वाइट स्किन के होते हैं। तो एक का नाम टॉम है आई थिंक, एक का जो है वैलेट है, और वो जो है क्योंकि दोनों की स्किन एक जैसी है तो जो मदर थी जिसको लगता था कि मेरा बच्चा स्लेवरी में जाएगा, तो अपने बच्चे को स्लेवरी से बचाने के लिए क्या करती है, उस अमीर बच्चे के साथ उसको बदल देती है। और इस तरह से वैलेट और टॉम जो है एक्सचेंज हो जाते हैं, जैसे भाई बच्चों को जैसे मूवी में बदला हुआ दिखाते हैं, इस तरह का इसमें थीम दिया गया है। और जो इसमें लेकिन वो किस्मत नहीं बदल पाती, यानी कि जो उसने बच्चा स्लेवरी वाला जो है निग्रो वाला बच्चा जो अमीर के घर में रख दिया था, चेंज कर दिया था, वो वहाँ जाके पढ़ता नहीं, वो बिगड़ैल हो जाता है। और दूसरा जो गरीबी में आ गया वो इस वजह से नहीं पढ़ पाता क्योंकि वहाँ पे गरीबी थी। तो दोनों की एक किस्म से लाइफ ही ख़राब हो जाती है। यानी इसमें दिखाया गया है कि कहीं ना कहीं भाई जो आप हो ना वो कहीं पे चले जाओ ऐसे ही रहने वाले हो, तो ये दिखाया कहीं ना कहीं। और इसके ऊपर जो है इंस्टीट्यूशन ऑफ स्लेवरी का भी दिखाया गया कि लोग स्लेवरी से बचने के लिए क्या कुछ कर देते हैं, अपने बच्चों तक को एक्सचेंज कर लेते हैं। Mark Twain worked as a river boat pilot before becoming a writer. Which river did he navigate? तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है कि जो हम MARK TWAIN ने रिवर बोट पायलट के रूप में काम किया है राइटर बनने से पहले, तो वो कौन सी रिवर थी? तो बताइए इसका जो है आंसर क्या रहेगा।
तो मिसिसिपी रिवर है, बिल्कुल ठीक है। इनके पूरे वर्क में ये मिसिसिपी रिवर चलती है और ये जो है एक, अ, रिवर बोट पायलट के रूप में काम करते हैं यहाँ पे। और एक ये जो ना एक प्रेस्टिजियस काम होता था, ये बचपन में बड़ा सुनते थे कि भाई जो है इस बड़े होके क्या बनोगे, तो सभी ये कहते थे, ये बच्चे जो होते थे लाइफ ऑफ मिसिसिपी में ये इसी बात का जिक्र करते हैं कि कैसे चाइल्डहुड में हर बच्चे का ये एक एम होता था कि बड़े होके हमें क्या बनना है, कि इस रिवर बोट जो है पायलट बनना है। तो ये एक इनके लिए जो ना बड़ा प्रेस्टिजियस सा काम होता था ये, और इन्होंने भी इसको अपनाया सबसे पहले। आगे है which short story by Mark Twain features a jumping frog named Dan, Dan will, uh, Webster. तो बताइए आपको जो है कौन सी स्टोरी है, शॉर्ट स्टोरी है ये जिसमें इस तरह का फीचर है, तो आप जो है ऑप्शन देख के आराम से बता सकते हो। तो इसका जो है, अ, jumping frog named Dan Webster, जिसके अंदर जंपिंग फ्रॉग के नाम से है डैन वेबस्टर कैरेक्टर, तो वो उसका आंसर बताना है कौन सा वो जो है मार्क ट्वाइन की शॉर्ट स्टोरी है। तो celebrated jumping frog of Clevers's County, Prince and the Pauper, notorious jumping frog of Clevers's County, the mysterious stranger. तो जो है आपको 28 का जो है आंसर देना है। चलिए जी, तो 28 का जो है बिल्कुल सही है, यही दिया होगा। तो ये जो है आंसर है ए जो है इसका आंसर रहेगा। नेक्स्ट पे आ जाते हैं अब। What pen name did Mark Twain use when writing in collaboration with his friend Charles Dudley Warner? तो इन्होंने एक वर्क जो है चार्ल्स डडल जो वार्नर है उनके साथ लिखा था, एक कोलोब्रेशन के अंदर लिखा था। तो जो है वो उनका पेन नेम क्या था? Josh Billing, Artemus, Artemus Ward, Mark Twain and friends, S L Clemens. तो यहाँ पे पेन नेम की बजाय वही है, रियल नेम बताना चाहिए था। तो आप जो है इसका आंसर बता सकते हो क्या रहेगा। 29 का डी बिल्कुल ठीक है, 29 का जो है डी आंसर रहेगा। और इन्होंने एक वर्क था, अभी मुझे ध्यान नहीं है, शायद आगे आ जाए तो मैं बता दूंगी। चार्ल्स जो है डडले के साथ इन्होंने जो है क्या कोलोब्रेशन में लिखा था ये वर्क। आप जो है नेक्स्ट पे आ जाते हैं, Mark Twain's novel the Prince and the Pauper explore the theme of. तो इसके अंदर जो है किस तरह का थीम है प्रिंस एंड द पाउपर के अंदर? द टाइम ट्रेवल है, क्लास एंड सोशल इनइक्वलिटी है, और adventure on the high seas है, और सुपरनेचुरल अकरेंसेस है। तो इसके अंदर जो है कौन सा थीम है प्रिंस एंड द पाउपर के अंदर?
थर्टी का बताना है क्लास एंड इनइक्वलिटी। नाम से ही क्लियर है, एक प्रिंस है एक पाउपर है, पाउपर का मीनिंग पुअर होता है, तो बिल्कुल ठीक है इसका क्लास एंड सोशल इनइक्वलिटी ये दिखाया गया है इसके अंदर। आगे ले लेते हैं, what is the title of Mark Twain's travelogue based on his journey through Europe and Holy Land. तो उसका नाम बताना आपको, what is the title of Mark Twain's travelogue. Mark Twain के ट्रेवलॉग का नाम बताना है जिसमें जो है वो जर्नी करते हैं through Europe and Holy Land. तो adventure of Tom Sawyer, a tramp abroad, the innocent abroad और जो है लाइफ ऑन द मिसिसिपी। तो आपको बताना है, हाँ जी बिल्कुल बताइए इसका जो आंसर क्या रहेगा। थर्टी वन का जो है आंसर बताना आपको। ये इनका जो है पहला वर्क है जिसमें ये जर्नी बता रहे हैं ना, ये इनका फर्स्ट वर्क है। तो इनका जो फर्स्ट वर्क है वो जो है द इनोसेंट्स अब्रोड, तो सी जो है इसका आंसर रहेगा। नेक्स्ट पे आ जाते हैं अब। Mark Twain's quote, the reports of my death are greatly exaggerated was in response to. तो ये इनकी कोटेशन बड़ी फेमस है MARK TWAIN की। तो ये जो है कहाँ थी, क्या थी, इसके बारे में बताना है। A mistaken obituary published in a newspaper, criticism of his writing style, rumours about his retirement, a literary feud with another author. तो किस चीज़ के रिस्पॉन्स में इन्होंने ये दी थी ये बताना आपको। तो ये जो है थर्टी टू का क्वेश्चन का आंसर। एक कोटेशन है इनकी खुद की, इन्होंने किसी चीज़ के रिस्पॉन्स में दी थी, तो वो जो है बड़ी फेमस है इनकी MARK TWAIN की, वो बतानी है आपको। तो बिल्कुल ठीक है, mistaken obituary published in newspaper, वो जो न्यूज़पेपर में एक लगाते हैं ना डेथ से रिलेटेड होती है, जिसको हम हिंदी में शायद रसम पगड़ी ऐसे कुछ बोलते हैं, जिसमें इस तरह की इन्फॉर्मेशन दी जाती है। तो बिल्कुल सही है, इसका आंसर जो है क्या है, ए है। नेक्स्ट ले लेते हैं अब थर्टी थ्री है, which of Mark Twain's work is a semi autobiographical novel that portrays the adventure and experience of a young boy growing up in a small town along with Mississippi River. तो आपको ये बताना है कि वो MARK TWAIN का कौन सा वर्क है जो सेमी ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल है, जिसके अंदर पोर्ट्रे किया गया है एडवेंचर और experience of a young boy growing up in a small town along with Mississippi River. तो बताइए इसके अंदर जो है क्वेश्चन आप समझ गए होंगे। तो थर्टी थ्री का आपको जो है आंसर बताना है। Connecticut Yankee in King Arthur's Court, Adventure of Tom Sawyer, the Mysterious Stranger, Life on the Mississippi. तो जो है ये थर्टी थ्री का जो है इसमें भी टॉम सॉयर का जो सीन दिखाया गया है, यानी इसका जो आंसर है वो बिल्कुल बी जो है इसका आंसर रहेगा।
और इसके अंदर इन्होंने वही दिखाया है, यानी कि जो है मिसिसिपी रिवर के अंदर भी ये इस तरह का, क्योंकि ये जो शहर है, कस्बा है, जहाँ पे भी ये सीन दिखाया गया है वो जो है मिसिसिपी रिवर के पास ही है। और जो है ये लड़का टॉम सॉयर जो है इसी में से भागता हुआ चलता रहता है, तो पूरा ये जो है इसके ऊपर कहानी है, बिल्कुल सही है। और जो है चलिए life on Mississippi, life on the Mississippi, ये जो है इसका खुद का एक्सपीरियंस है, चाइल्डहुड की कहानियाँ हैं इसके अंदर। MARK TWAIN यानी उनका चाइल्डहुड की मेमोरीज है, कहानियाँ की बजाय इसमें जो है मेमोरीज है इसके अंदर। और है MARK TWAIN served as a pilot in the Confederate army during which conflict. तो भाई ये कह रहा है कि MARK TWAIN ने जो है पायलट, एज अ पायलट जो है कॉन्फेडरेट आर्मी में काम किया है, और वो जो है कौन से कॉन्फ्लिक्ट में किया है, American Revolution, Civil War, Spanish American War, World War One. तो वो आपको बताना है, बताइए इसका क्वेश्चन का आंसर 34 का जो आपको आंसर बताना है। चलिए अच्छी बात है, पढ़ा है तो आपके काम आ जाएगी चीज़। तो वो कौन सा वॉर है जिसके अंदर जो है ये कॉन्फेडरेट जो आर्मी है उसके में पायलट, एज अ पायलट काम करते हैं। तो भाई इन्होंने जो है जो वर्ल्ड वॉर हुए थे उसमें तो ये जो है एम्बुलेंस ड्राइवर के रूप में इन्होंने भी काम किया हुआ है। और इसमें, इसमें सिविल वॉर से रिलेटेड है, सिविल वॉर से रिलेटेड है, एंड 34 का जो है बी रहेगा आंसर। आगे है Which humorous short story by MARK TWAIN involves a man who receives a magical jar that grants any wish but brings intended consequences? तो ये जो है क्वेश्चन तो समझ गए होंगे, वो कौन सी शॉर्ट स्टोरी है, ह्यूमरस शॉर्ट स्टोरी है जिसके अंदर MARK TWAIN, अ, इस तरह का इन, अ, रोल कर, मतलब एक, एक कैंडिडेट है जिसके अंदर एक पर्सन है जो है जिसके, जिसको मैजिकल जार मिलता है, जो चाहे वो विश को पूरी कर देता है, लेकिन कॉन्सिक्वेंसेस कैसे होंगे उसके बारे में कोई कुछ बता नहीं सकता, अनइंटेंडेड जो है कॉन्सिक्वेंसेस भुगतने पड़ते हैं फिर। तो वो जो है celebrated jumping frog of clay, Cleaver's County, mysterious stranger, man that corrupted Hadleyburg और द मंकी पो। तो ये जो है इनकी शॉर्ट स्टोरी के नाम है। तो आपको जो है 35 का जो आंसर बताना है अब। हाँ हाँ उसमें भी किया था, बिल्कुल ठीक है, हेमिंगवे ने भी किया था। 35 का जो आपको आंसर देना है।
तो 35 का जो है सी है the man that corrupted Heidelberg, Heidelberg. तो जो है इसका आंसर जो है क्या रहेगा, सी जो है इसका आंसर रहेगा, सी जो है इसका आंसर रहेगा, बिल्कुल ठीक है। शॉर्ट स्टोरी है जिसमें ऐसा थीम लिया है इन्होंने। आगे है Mark Twain's novel a Connecticut Yankee in King Arthur's Court features a protagonist who time travel to which historical period. तो भाई आपको जो है ये बताना है कि पहले तो इसका थीम, पहले तो जो क्वेश्चन है सामने वही बता दो कि वो कौन से टाइम ट्रैवल से कौन से पीरियड में जाता है, कौन से पीरियड का है, हिस्टोरिकल पीरियड से रिलेटेड है वो, तो वो बताना है। और दूसरा इसका थीम क्या है ये बता दीजिए अगर पता है तो। एंशिएंट ग्रीक है, मेडिवल इंग्लैंड है, रेनेसा इटली है और विक्टोरियन ईरा है। तो वो जो है मेडिवल इंग्लैंड से रिलेटेड हैं, मेडिवल इंग्लैंड से रिलेटेड है ये जो टाइम रियल जो है टाइम ट्रैवल करते हैं और वो जो है मेडिवल इंग्लैंड से रिलेटेड हैं। और अगर इनके अंदर जो थीम की बात करें हम, इसके अंदर जो थीम ऐसा है जिसमें शेवलरी के ऊपर क्वेश्चन उठाया गया है। शेवलरी यानी योद्धा या जो है वीरता वाले जो है, तो उसको स्टायराइज किया गया है इसके अंदर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। Mark Twain was a close friend and collaborator with another renowned American author. Who was this literary companion? तो आपको ये बताना है इसमें इनका जो है बड़ा क्लोज फ्रेंड था कोई, तो वो कौन सा था। 38 का जो आंसर देना है फटाफट से दीजिए 38 का। तो हरमन मेलविले जो है इनके क्लोज फ्रेंड रहे हैं, कोलोबरेटिव रहे हैं, जिन्होंने मोबी डिक लिखा है। तो इसका जो आंसर है गाइस वो जो है बी रहेगा, हरमन मेलविले इनका जो है आंसर है। चलिए नेक्स्ट पे आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा 39 है, Mark Twain served as a river boat pilot on the Mississippi River, a job that inspired any elements of his writing. What pseudonym did he use during his time as a pilot? तो ये जो है भाई उस टाइम पे ये करें कि जब ये राइटर तो थे नहीं, तो लेकिन रिवर बोट पायलट थे मिसिसिपी के अंदर, तो उस टाइम पे इनकी राइटिंग इस काम से इंस्पायर थी। लेकिन उस टाइम पे इन्होंने जो है एज अ पायलट जो है स्यूडोनेम क्या अपनाया था, Mark Twain, Captain Clemens, river boat Sam, pilot Penn. तो आपको 39 का जो है आंसर देना है, क्या जो है इसका आंसर है, उस टाइम पे इन्होंने क्या नाम अपनाया था। 39।
<laughs> तब भी इनका, इन्होंने अपना नाम ये वहीं रखा था गाइस, MARK TWAIN ही नाम रखा था इन्होंने अपना, और ये वहीं से इन्होंने नाम रख लिया फिर अपना राइटिंग के अंदर भी। तो MARK TWAIN जो है इनका नाम था उस टाइम पे भी, ये नहीं कि भाई यहाँ पायलट दिखा तो पायलट पेन हो गया इनका नाम। तो इनका नाम जो है उस टाइम पे भी MARK TWAIN था और इन्होंने वहीं रख लिया था अपना नाम एक एक्चुअल में, और बाद में इनको इन्होंने इसी नाम को राइटिंग में यूज़ किया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं अब हम। MARK TWAIN's daughter Susie Clemens played a significant role in his life. Life में भी और साथ में जो है इनकी राइटिंग पे भी इनका बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस है। What tragedy befell Susie influencing, uh, Twain's later works? तो उसके साथ ऐसी क्या ट्रेजेडी हो गई थी जिससे जो है जो उसने ट्वाइन के लेटर वर्क को इन्फ्लुएंस किया है। <laughs> बड़ी जल्दी जो है ना मैच कर जाते हो आंसर। तो she was kidnapped, she suffered from a severe illness, she was involve in a shipwreck, she became a victim of a crime. तो इसका जो है आंसर देना है। हेलो सुदेश। तो जो है इसका जो आंसर है गाइस ये है कि उसको जो ना कोई प्रॉब्लम हो गई थी और उस टाइम पे ऐसी कोई प्रॉब्लम थी जिसका कोई इलाज नहीं होता था, उसकी डेथ हो जाती है और इन सब चीज़ों का जो है, अ, ट्वाइन की जो लेटर वर्क थे उनके ऊपर भी इफेक्ट पड़ता है। तो बी जो है इसका आंसर रहेगा। और ये हमारे जो है आज के <laughs> क्वेश्चन थे। आप जो है जो आप मुझे राइटर देते हो ना वो खुद भी तैयार कर लिया करो। वैसे तुमने सभी ने जो है आप लोगों ने MARK TWAIN को तैयार कर रखा था, तो आगे से जो भी राइटर दो खुद भी अच्छे से तैयार करके आओ, तभी उसका जो है बेनिफिट मिलेगा आपको और जो है आप अच्छे से क्वेश्चन कर पाएंगे। देखो भाई कोशिश ये रहती है कि पूरे, क्योंकि मैंने 40 क्वेश्चन लिए हैं, 20-20 दोनों के किए हैं। हाँ करिए, देखो ऐसा करोगे तो आपके काम आएगी, नहीं करोगे तो आपको नुकसान है। उसमें मुझे तो क्या फ़ायदा क्या नुकसान है, लेकिन ये है कि अगर मेरे पास पढ़ रहे हो तो थोड़ा सा एक अपनापन हो जाता है। चाहती हूँ कि क्योंकि जिस दिन रिजल्ट आता है फिर आप लोगों का मुंह लटका हुआ मिलता है, तो वो मुझे अच्छा नहीं लगता। जैसे अब E M R S का रिजल्ट आया तो मैं ये नहीं कहती आप लोगों ने प्रिपरेशन नहीं की होगी, ज़रूर की होगी, लेकिन ये है कि झोंक दो अपने आप को। जब किसी चीज़ की तैयारी करते हो तो अपने आप को बिल्कुल झोंक दिया करो। और उसके बाद जो है कल के लिए कल देखते हैं, दिन में बता देती हूँ।
कोई बात नहीं, ये तो छोटी मोटी मिस्टेक सबसे होती रहती हैं इस तरह की। चलिए तो कल जो है हम फिर से अपनी क्लास में कोई ना, कल मैं सुबह की क्लास में बता देती हूँ, क्योंकि अभी तो एकदम से तो मैंने भी ऐसे नहीं सोच रखा कि मैं क्या करवाऊंगी क्या नहीं करवाऊंगी। बाकी आप लोगों ने मुझे सुबह राइटर दिए थे दो कि भाई इनके क्वेश्चन करवा देना, तो मैंने इसलिए उठा लिया। कल मैं बता देती हूँ दिन में, और फिर आप तैयार कर लेना, यानी सुबह की जब मैं क्लास लूँगी तो उसमें बता दूँगी, फिर आप जो है तैयार कर लेना उसको, ठीक है। तो वो यही है कि भाई जब देखो क्या होता है, जैसे एम आर एस का रिजल्ट आया तो आप लोगों का मुँह उतरा हुआ था, कसम से मुझे भी अच्छा नहीं लगा कि कोई स्टूडेंट पढ़ रहा है तो उसका जो है क्लियर होना चाहिए, और जो है आप तैयारी किया करो और अपने आप को बिल्कुल झोंक के तैयारी किया करो, ऐसे नहीं हल्के फुल्के मत लिया करो एग्ज़ाम को, क्योंकि ये जो एग्ज़ाम होते हैं ना, ये कंपटीशन बहुत ज़्यादा है आज के दिन, और उस कंपटीशन को समझ के ही किया करो। अभी मेरे ऐसे संजीव दिमाग में नहीं है, आप बता दो मैं तो उसी का ले लूँगी, क्योंकि लेकिन ये है कि मॉर्निंग में अभी ऐसे एकदम ऐसे दिमाग में नहीं है कि किसका क्या बनाए, लेकिन सुबह जो है कोई भी क्लास लूँगी तो, क्योंकि मैंने सुबह भी क्लास रख दी है तो उस क्लास में बता दूंगी, थोड़ा सोच लूँगी। अभी मुझे दिमाग में मेरे बिल्कुल कुछ नहीं आ रहा है, आप लोगों के दिमाग में है तो बता दो, मैं तो वही करवा दूंगी। Thank you guys. <laughs> ये विजेता अच्छी स्टेटमेंट है कि सेशन आउटस्टैंडिंग था बट हमें नहीं आता था, तो ये भी अपने आप में कोटेशन ही बना दिया आपने। चलिए गाइस थैंक यू, और मिलते हैं फिर कल। चलो जी, कल सुबह जो है साढ़े बारह बजे क्लास में फिर से मिलते हैं। चलो जी, बाय, गुड नाइट।